Hello everyone, so this is Sumant and welcome to this channel the Banking Pro. So we are going to discuss, आज हम आपको मैं बताने वाला हूँ regarding the Bank of India का जो पीओ वाला पोस्ट आया है इसके बारे में डिटेल्स में, इसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एंड साथ ही साथ वैकेंसी के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट कुछ की पॉइंट्स है, ठीक है, जैसे कि आपका अगर सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है, देन इसके अंदर कुछ कुछ इसका एक pgdbf course होता है, ठीक है, सो उसके रिलेटेड आपको फुल्ली कंप्लीट डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। फाइनली हम डिसाइड कर लेंगे कि इसको आपको अप्लाई करना है या नहीं, ठीक है। So stay tune till the last so that you will get to know all the details regarding this. So let's start करते हैं। Here you can see the uh, this is the notification by the Bank of India. Let me show you. Okay, so इसका जो डेट है अभी स्टार्ट हो चुका है, you can see here. Uh, so 11 फरवरी को स्टार्ट हो चुका है and 25th is the last date, ठीक है। तो इसके साथ जो एज रिलेटेड या क्वालिफिकेशन रिलेटेड जो सिलेक्शन होगा या फिर क्राइटेरिया होगा दैट इज फर्स्ट फरवरी तक ही सब कुछ इंक्लूडेड होगा, उसके बाद नहीं होता है, ठीक है। और एग्जाम डेट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है, this will be declare later on. So सबसे इंपॉर्टेंट है uh, ये जो बैंकिंग, इसका जो क्रेडिट ऑफिसर है general banking, GBO general bank PO, ठीक है, और स्पेशलिस्ट ऑफिसर जो आईटी है, ठीक है। वो speciality officer normally they will deal with the normally IT sector, जो आईटी रिलेटेड हमारा डिपार्टमेंट होता है वहाँ पर वो डील करेंगे, एंड क्रेडिट ऑफिसर जो लोन रिलेटेड होता है, ठीक है। पर अगर इन रियल आपको मैं बताऊंगा कि अगर आप जीबीओ में जाते हैं, क्या ये स्पेशलिस्ट है? No, it's not like you will be treated as a general PO. जैसे आप नॉर्मली ibpspo दे के सिलेक्शन होते हो, ऐसे ही आपको ये सेम ही पोस्ट है, बस इसका एक इंपॉर्टेंट है कि आपको pgdbf course करना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो pgdbf course इसका कहाँ पर ये हेल्ड होगा ये भी बताया नहीं गया है, पर इसका कोर्स फी वगैरह क्या गाइडलाइंस है, क्या बॉन्ड है, इसके अंदर एक बॉन्ड भी रहता है, ठीक है, और कोर्स फी भी रहता है। आप इसके लिए लोन भी ले सकते हो या फिर आप अपने खुद से पे भी कर सकते हो, ठीक है। सो जिन लोगों को लगता है कि उनका फाइनेंशियली वीक है, देन वो भी यहाँ पर ये वाला कोर्स को अवेल कर सकते हैं। बैंक आपको एजुकेशनल लोन दे प्रोवाइड करता है, ठीक है। सो जीबीओ के लिए आपका 350 है एंड 150 है, 500 है। बैंक ऑफ इंडिया एक पब्लिक सेक्टर बैंक है। सो यहाँ पर इट्स ए, अगर देखा जाए with respect to recruitment, it's a big opportunity for everyone, ठीक है। एग्जाम जब हम अपेयर करते हैं, I can share my own experience, ठीक है। सो जब हम एग्जाम अपेयर करते हैं वहाँ पर ये हमें सोचना नहीं चाहिए कि दिस इज गुड और नॉट, ठीक है, बिकॉज अभी आपका ibpspo खत्म हो गया, sbi po खत्म हो गया, एल आई सी ए ओ है, ठीक है। सो नाउ आपको यही वाला एक है जो आपको एक होप जैसे लगता है, ठीक है। सो इसके लिए अपना एफर्ट्स के ऊपर फोकस करिए, गो फॉर इट, आराम से प्रिपरेशन करिए, अपना बेस्ट दीजिए, ठीक है। आईबीपीएस में अगर आपका मेंस में एक दो में रुक गया है, देन यहाँ पर आप अपना जो है प्रिपरेशन का एक्चुअल इफेक्टिव करिए, ठीक है। अपने आप को जो होता है ना अपने आप को प्रूव करना, here you can prove, ठीक है। फर्स्ट अपना सिलेक्शन लीजिए, देन चूज ना, ठीक है। सो इसके लिए और माई साइड क्या डिसीजन होना चाहिए ये आपको फाइनली लास्ट में बताऊंगा, और उससे पहले हम और भी कुछ कवर कर लेते हैं। और अच्छा वैकेंसी है 500, 350 एंड टोटल 500 का रहेगा। And here all the details, and यहाँ पर आप स्केल वन ऑफिसर के हिसाब से काउंटेड होंगे। सो नेक्स्ट है इसका जो आपका बेसिक पे, सी दिस इज द, ये जो है ना थ्री थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये नॉर्मल अगर आप ibpspo में भी ज्वाइन करेंगे यही आपका रहता है बेसिक पे। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सो सेम है, पर इसके जो एज है ना, this is twenty to twenty nine years and IT के लिए भी ट्वेंटी टू ट्वेंटी नाइन ईयर्स। पर आईटी के लिए आपको उसको स्पेशलाइज्ड डिटेल्स चाहिए, जैसे कि आपको कंप्यूटर साइंस में आपको फोर ईयर बीटेक होना चाहिए, या फिर these are the things कौन सा कौन सा स्ट्रीम कवर होता है कंप्यूटर साइंस या आईटी या कंप्यूटर एप्लीकेशंस। और ई ई टी टेलीकम्युनिकेशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, electronic communication and electronic instrumentation. So इतना ही स्ट्रीम वाले ही बीटेक, नॉट कि ऑल बीटेक जैसे कि मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स वाला अप्लाई कर सकते हैं, पर इलेक्ट्रिकल वाला अप्लाई नहीं कर सकते आईटी पोस्ट के लिए, ठीक है। सो और है ग्रेजुएट टेलीकम्युनिकेशन, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स में ग्रेजुएट डिग्री है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है टेलीकम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स सेम थिंग है उसके, देन यू आर एलिजिबल। और नॉर्मल जो है क्रेडिट ऑफिसर सेम थिंग, अगर आपका आप एक ग्रेजुएटेड हो देन यू आर एलिजिबल। पर इसके रिलेटेड कोई इंडिविजुअल क्राइटेरिया आया नहीं है, पर वी कैन सी कि जो आ, ये है आपका जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिसाइड होगा that will be up to first February, ठीक है। और okay, so these are the things. And next है हमारा अ, अगर एज क्राइटेरिया देखा जाए तो आप अगर आप एस सी एस टी बिलोंग्स करते हैं फाइव ईयर्स, ये जो आज नॉर्मल होता है। सो नॉर्मली उसके बाद जो इंपॉर्टेंट थिंग है उसको हम देख लेते हैं। और उस पहले मैं आपको ये जो नोटिफिकेशन है उसके थ्रू में कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको डिटेल्स भी बताऊंगा pgdbf course होता क्या है, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या लर्निंग के मिलेगा, इज इट बेनिफिशियल और नॉट, आपको फुल डिटेल्स में मिलेगा। अ, क्योंकि you know जो previously before three years four years many banks are recruiting through this pgdbf course and it's beneficial for the bank as well, because यहाँ पर जो ज्वाइन करते हैं, अगर आप ज्वाइन करेंगे ना, you will gain some knowledge, you will have a what are the benefits I will also share, ठीक है। मेरा भी जो सिलेक्शन हुआ था वो हमारा जो बैंक का pgdbf course हुआ था, so it's good one because normal ibpspo and इसके बीच में क्या डिफरेंस है आई विल आल्सो शेयर, ठीक है। पर डिपेंड करता है कि अगर, अगर एक अच्छा बैंक में आपको इसके थ्रू में भी मिलता है then it's good one, it's a good deal, ठीक है। सो उसके बाद मैं बताऊंगा these are the things, E W S वगैरह। ओके, हाँ, ये रहा ऑनलाइन एग्जामिनेशन। ये जो है सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन का क्राइटेरिया क्या रहेगा, ठीक है। यहाँ पर हमारा एक फर्स्ट रहता है इंग्लिश रीजनिंग, जैसे GK and data DI data interpretation मतलब एप्टीट्यूड वाला एंड इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव पेपर है। एंड ये जो येलो मार्क हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी फाइव क्वेश्चन है एंड फोर्टी मार्क्स रहेगा and forty five question sixty marks, forty question forty marks, thirty five question sixty marks and two question twenty five marks, ठीक है। Forty, sixty, thirty five, forty five, thirty minutes, ठीक है। सो टोटल हमारा हो गया hundred, one eighty, two ten, two ten minutes, ठीक है। सो, इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट ये हो जाता है कि ये जो येलो मार्क है दैट मीन्स ये जो English language and English descriptive है ये दोनों हमारा रहेगा ओनली क्वालिफाइंग इन नेचर, यहाँ पर यू कैन सी, ठीक है। सो क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा, ये जो आपका मार्क है ये आपको क्वालिफाइंग रहेगा एंड ये जो तीनों आपका मेरिट ये डिसाइड करेगा, ठीक है। सो आपको इसके ऊपर फोकस करना है एंड ये जो है क्वालिफाइंग मार्क कितना, इसमें आपको फोर्टी परसेंट लेना है अगर आप जनरल स्ट्रीम से बिलोंग करते हो एंड कैंडिडेट बिलोंग टू जो O B C S C S T होते हैं उनके लिए फाइव परसेंट ये हो जाता है minus, that is thirty five five percent, ठीक है। दैट मीन्स इसमें फोर्टी परसेंट मतलब आउट ऑफ फोर्टी आपको सिक्सटीन मार्क लाना है, ठीक है, फोर्टी परसेंट ऑब्वियसली। एंड इसमें ट्वेंटी फाइव से आपको फोर्टी परसेंट मतलब Uh, कितना two point five five ten, ten cancel हो गया, देन हो गया फिफ्टीन, टेन। इसमें आपको टेन मार्क्स लाना है एंड फोर्टी परसेंट आपको सिक्सटीन मार्क्स लाना है। This is a very good one. जिन लोगों का लगता है कि इंग्लिश में वो लोग डाउन है, ये आपके लिए एक बिग अपॉर्चुनिटी है। डिस्क्रिप्टिव में टेन मार्क्स लाना is a very easy one, ठीक है। आपको कैसे लाना है मैं आपको बता दूंगा कि एट ए टाइम आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस अपना ग्रामर कुछ कुछ पॉइंट्स है जिसके ऊपर आप फोकस करके इसका ले सकते हैं, ठीक है। सो ये जो है अभी इंग्लिश एंड इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव के लिए जिन लोगों का डर है, देन यहाँ पर आपके लिए एक बिग अपॉर्चुनिटी है अपना बैंक का सिलेक्शन लेना, ठीक है। और ये रहा रीजनिंग जनरल, ऑब्वियसली ये आपका फोकसिंग लाइन है, तो हमारा फोकस किसके ऊपर रहना चाहिए, ये जो तीनों पेपर के ऊपर रहना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर कंप्लीटली मेंशन हुआ है डिस्क्रिप्टिव पेपर इंग्लिश जो है will not be while preparing for the merit list में ये ऐड ऑन नहीं होगा एंड फोर्टी परसेंट रहेगा qualifying in nature, thirty five percent रहेगा normal S C S T and O B C के लिए, ठीक है। एंड पेनल्टी जैसे नॉर्मली रहता है इंटरव्यू। एंड हाँ, यहाँ पर जो आपका आपका मेन्स हो गया, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है देन आपका एक जीडी प्रोसेस रहेगा। जीडी के लिए कितना मार्क्स रहता है, that will be forty marks and interview के लिए sixty marks. And if I talk about me, uh, my favorite part is this GD and interview, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो जीडी होता है ना, असली जो फिल्टर हो जाता है जीडी प्रोसेस में हो जाता है। बहुत सारे बंदे ऐसे हैं जिनके पास बहुत अच्छा नॉलेज होता है पर they are unable to represent in that particular situation, in that particular ten to fifteen minutes. So it's a big opportunity for you to score and to represent yourself in, and to express yourself in a better way so that you can be in the merit list. ठीक है, सो ये जो interview this will be play a very important role, I am telling you. ठीक है, सो 60% एंड 40% रहेगा। एंड यहाँ पर minimum qualifying mark same GD के लिए भी 40% रहता है, जनरल के लिए एंड 35% रहता है। एंड यहाँ पर भी 40% एंड 35% मिनिमम रहना चाहिए अगर आपको सिलेक्शन के लिए एलिजिबल होना है। पर उसके बाद मैक्सिमम uh, लोगों का इसमें मिनिमम 40 एंड 35 आ जाएगा जिन लोगों का मेन सिलेक्शन होता है। ठीक है, और फाइनल सिलेक्शन आपका हो गया है। उसके बाद ठीक है, यहाँ पर आपको एक pgdbf course अटेंड करना पड़ेगा जिसका कोर्स भी रहेगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। सबसे इंपॉर्टेंट अच्छा बात यह है कि जैसे कि मेरा वाला भी जो था pgdbf course, हमारा ये अच्छा था कि अगर आप बैंक में फाइव ईयर्स रुक जाते हैं देन उसके बाद आपको रिइंबर्समेंट होता है। कुछ कुछ बैंक में नहीं था, जैसे कि यूनियन बैंक का भी नहीं था, सिंडिकेट बैंक का भी कुछ कुछ का नहीं था। ठीक है, और बैंक ऑफ बड़ौदा ने किया था उसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस में उसका भी जो था अच्छा था। ठीक है, और बैंक ऑफ बड़ौदा का तो आपको पता है कि ibpspo में कंप्लीटली जीरो आता है। ये previously five four to five years पहले स्टार्ट होता था, two thousand seventeen eighteen was the last. उसके बाद ये स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद हम क्या गेस कर सकते हैं कि बहुत सारा और भी pgdbf course वाला आने वाला है। ठीक है, सो यहाँ पर देखते हैं, फर्स्ट है हमारा वन, आ, ये जो है हमारा फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से ही स्टार्ट हो जाएगा टेंटेटिवली ट्रेनिंग प्रोग्राम। मतलब यू कैन सी इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है will be done within one month. इसका जो आपका सिलेक्शन विद इन वन मंथ आपको हो जाएगा। So it's a great opportunity for all of you, so be ready for this. ठीक है, और वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी उसके बाद ये टोटल थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा। वन नाइन मंथ का कोर्स रहता है। ठीक है, एंड उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि सी यहाँ पर आपका सब कुछ आपको क्या क्या फैसिलिटी मिलता है pgdbf course में, आई विल आल्सो से यार। ठीक है, एंड नेक्स्ट हो जाता है एजुकेशनल लोन मिलता है। अगर आप लैपटॉप बाय करते हैं देन इसके लिए आपको फिफ्टी थाउजेंड मिलता है, मैक्सिमम फोर लाख तक आप लोन ले सकते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट हो जाता है reimbursement fee. See this is a very important part. कुछ कुछ बैंक में नहीं दिए थे, specially B O B bank of Baroda ने अपना जो है रिइंबर्समेंट करता था, पर बाद में वो बंद कर दिए थे। ठीक है, और उसके बाद ये सबसे एक इंपॉर्टेंट है कि बैंक ऑफ इंडिया का ये सबसे बेस्ट पार्ट है कि यहाँ पर ये लोग ये जो स्टार्ट किए हैं, यहाँ पर आपको आफ्टर फाइव ईयर्स अगर कंप्लीट कर लेते हैं देन आपको अपना जो कोर्स फी है वो रीइंबर्स हो जाएगा और आपका लोन जो सेटल हो जाएगा। एंड इसके लिए एक थ्री इयर्स के लिए बॉन्ड है, अगर आप थ्री इयर्स से पहले तोड़ते हैं देन आपका जो इंटरेस्ट जो है ना लोन जितने टाइम के लिए आप रखेंगे वहाँ पर आपका कमर्शियल इंटरेस्ट लगेगा। ठीक है, नॉर्मल अभी आपका सिंपल इंटरेस्ट लगेगा, कुछ पर्टिकुलर फिक्स होगा, वो बैंक का गाइडलाइंस के हिसाब से ही होता है। यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया इंटरेस्ट कितना होगा, पर इट्स फाइन। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है कि देखो यहाँ पर आपको जब भी आपका कोर्स भी रहेगा, कोर्स चलेगा ना थ्री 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 करके नाइन मंथ के लिए, तो वहाँ पर आपको टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर मिलेगा आज ए स्टाइपेंड। उसके साथ साथ ही अगर लास्ट मंथ में, लास्ट थ्री मंथ क्या होगा आपका, वो आपका होगा लास्ट ट्राई सेमेस्टर आपका होगा ऑन जॉब ट्रेनिंग। अगर आपको डायरेक्ट ब्रांच में पोस्टिंग मिलेगा वहाँ पर आपका ट्रेनिंग होगा। इस टाइम में वहाँ पर आपको मिलता है फिफ्टीन थाउजेंड। और बस छोटा सा डिफरेंस है कि जैसे बीओबी ने अपने आप जो भी ऑन जॉब ट्रेनिंग के टाइम में फुल सैलरी दिया था, ये लोग यहाँ पर दे रहे हैं फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ, ठीक है। पर इट्स ओके क्योंकि वो आपका जो है ट्रेनिंग, जो ऑन जॉब ट्रेनिंग हम बोलते हैं, ठीक है। और दैट मीन्स टोटल ट्वेल्व मंथ को थ्री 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 में डिवाइड कर लीजिए, ये थ्री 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 करके आपका सेमेस्टर रहेगा, ये लास्ट रहे आपका ट्रेनिंग रहेगा, ठीक है। और ये थिंग्स कौन से कहाँ पर होगा अभी तक ये वाला मेंशन हुआ नहीं है। और सबसे इम्पोर्टेंट और एक पॉइंट था, let me show you. Okay, so ये रहा एप्लीकेशन फी eight fifty one seventy five. And और एक अच्छा पॉइंट था, दैट इज एक बॉन्ड अमाउंट था, that is one lakh amount. Okay, here is the security deposit आपको एक देना पड़ेगा at the time of joining. और फिर जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा देन आपका एक आपको एक सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़ेगा, that will be one lakh rupees. ये रिफंडेबल है, ये आपको रिटर्न मिल जाएगा जब आपका थ्री इयर्स कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप थ्री इयर्स पहले थ्री इयर्स पहले अगर आप बैंक छोड़ देते हैं देन आपका ये जो वन लाख रुपीज है that will be not return. So ये आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट रहेगा, प्लस आपका 3.5 लाख के ऊपर कमर्शियल लग जाएगा इंटरेस्ट। रिमेंबर दिस. उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। पर ये जो फैक्टर्स मैं अप्लाई कर रहा हूँ, अगर आप, आप एस्पिरेंट मोड में हो, don't think about all those things, but आपको माइंड में ये रह जाना चाहिए, ठीक है। और अभी आप इसके लिए पॉजिटिवली जाइए, एग्जाम अटेम्प्ट करिए एंड बेस्ट दीजिए, ठीक है। एंड इसका जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस रहेगा that will be something moderate to difficult रहेगा, ठीक है। You have a good opportunity, specially जिन लोगों का, आई रिपीट, जिन लोगों का इंग्लिश के लिए डिफिकल्ट हो जाता है बैंक में सिलेक्शन लेना, this is the biggest opportunity for them, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर इंग्लिश जो है क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। एंड जो आपका अच्छा एक अच्छा रेपुटेड यूनिवर्सिटी में आपको ये वाला मिलेगा ट्रेनिंग, एंड वहाँ पर जो ट्रेनिंग पीरियड में आपको ट्रेनिंग ट्रेन करेंगे जो retired bank professionals, so that means वो द एक C G M, G M, C G M type के लोग जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, आप उनके साथ मिलेंगे। और इसका जो बेनिफिट्स है आई विल शेयर, अगर आपको चाहिए इसका एक्सपीरियंस शेयर कि पीजीडीएफ कोर्स में होता क्या है, देन आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, आई विल आल्सो शेयर कि पर्टिकुलरली होता क्या है, ठीक है। सबसे बेस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है यहाँ पर आप जो 350 है ना, ये जो 350 आपका आएंगे या कम्प्लीटली 500 आएंगे, ये आपका फुल इंडिया को कवर करेगा, ठीक है। That means you will meet a mini India, ठीक है। एंड दोज nine months will be the golden period of your time, but उस टाइम आपको रियलाइज नहीं होगा, but after completion while you will join, when you will join your branch and after some time when you will start working, then उसके बाद आपको रियलाइज होगा कि आपका जो ट्रेनिंग पीरियड है ना नाइन मंथ अच्छा है। हम तो हम लोग तो ऐसे चाहते हैं कि अभी हमारा जो कॉलेज के बीच में बात होता है, यार अभी हमारा सैलरी कट कर दो, हमें ट्रेनिंग के लिए भेज दो, पर इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। पर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप अभी एस्पिरेंट मोड में हो, ठीक है, आई विल शेयर कि आप इसके लिए पॉजिटिवली अप्रोच के साथ जाइए, अप्लाई करिए, क्लोज योर आइज, ठीक है, अच्छा अपॉर्चुनिटी है। एंड इंग्लिश देखो यहाँ पर क्वालिफाई की नेचर है, पर जो uh, आपका रहेगा ग्रुप डिस्कशन जीडी पार्ट में ना, वहाँ पर आपका वेरी इंपॉर्टेंट रोल होगा। एंड इसके लिए हम अच्छे से प्लान कर लेंगे। आई विल आल्सो शेयर कि क्या क्या कैसे कैसे हमें करना है and will definitely get it. But now आपका फोकस रहेगा ये जो फर्स्ट जो हमारा मेंस डायरेक्टली एग्जाम होता है उसके ऊपर कि पहले इसको कवर कर लेना है, उसके बाद हमें फिफ्टीन डेज का टाइम मिलेगा, उसके अंदर दैट्स मोर देन एनफ हमें सिलेक्शन लेने के लिए, ठीक है। सो होपफुली यहाँ से आपको फुल्ली क्लैरिटी मिल गया होगा। कुछ भी डाउट है you can mention in the comment section and I will come with another session की pgdbf course में होता क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि वहाँ पर हमें आ, आपको जो pgdbf course जो है ना वो आपको हेल्प करेगा। जैसे कि आपका पी जे आई बी हो गया, सी आई बी हो गया, उसके लिए आपको आइडिया भी मिल जाएगा, ठीक है। आपने ज्वाइनिंग से पहले ही आप जो रिटायर्ड जो है एक्सपीरियंस लोगों के साथ बात करेंगे, मिल लेंगे, ठीक है, तो आपको कोर कॉन्सेप्ट पता चल जाएगा। पर बाद में आप जब काम करना स्टार्ट करेंगे तभी आपको बैंकिंग का रियली बारे में पता चलता है, पर आपको पहले से ही आपका जो है एक नेटवर्क बन जाएगा जो कि आपका नॉर्मल वर्किंग में बहुत ज़्यादा हेल्प होता है। And you will be treated as a normal P O, ठीक है। जब आप ज्वाइन कर लेंगे after some time you will be completely fine as normal it is. So with positive vibes इसके लिए आप अप्लाई करिए, पहले सिलेक्शन लेना है उसके बाद सोचते रहिएगा। बिफोर दैट डोंट, आपको बहुत सारा वीडियो मिलेगा अप्लाई करे या ना करे, जैसे कि मैं भी शायद इसका थंबलाइन में डालूं, अप्लाई करे या ना करे, डोंट थिंक। जो भी आपके पास अभी अपॉर्चुनिटी आ रहा है पहले उसके लिए हमें अपना एफर्ट्स देना है, सिलेक्शन लेना है, उसके बाद हमें सोचना है कि यार अभी मेरा हंड्रेड परसेंट हुआ ही या I should go for something else, ठीक है। उसके बाद पहले now focus on the efforts. फिर मिलते हैं नेक्स्ट में। So this is for today, happy learning and मिलते हैं नेक्स्ट में।